Students, commerce with difference classes के इस वीडियो में हम अकाउंटिंग इक्वेशन का एक और टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं। टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है, वो क्या है? Effect of Drawing, यानी जो ड्राइंग है इसका अकाउंटिंग इक्वेशन पे, यानी अकाउंटिंग इक्वेशन की जो आइटम्स यानी कंटेंट्स होते हैं, एसेट्स, लाइबिलिटीज और कैपिटल, इनमें से किस किस पे कैसे इफेक्ट पड़ता है, इसे हमें स्टडी करना है। तो सबसे पहले जानना जरूरी है स्टूडेंट्स, ये ड्राइंग क्या होता है। आप जानते हैं जब एक बिजनेसमैन बिजनेस करता है तो अपनी सेविंग्स वो बिजनेस में लगा देता है। अपना पैसा जो वो बिजनेस में लगाता है उसे कैपिटल बोलते हैं स्टूडेंट्स, आप जानते हैं। अब उस पैसे से, उस कैपिटल से क्या है, कुछ गुड्स परचेज किए जाते हैं, कुछ फर्नीचर, कुछ मशीनरी, कुछ अदर एसेट्स परचेज कर ली जाती हैं। जैसे जैसे बिजनेस चलता है देखिए, तो हो सकता है बिजनेसमैन को भी कुछ पर्सनली पैसे की जरूरत पड़ जाए जो उसके पास डोमेस्टिक यूज के लिए, पर्सनल यूज के लिए, घरेलू जरूरतों को पूरा करने के लिए, और मान लो किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे उसके पास पर्सनल सेविंग खत्म हो गई, तो बिजनेसमैन क्या करता है, बिजनेस से, यानी जो पैसा उसने बिजनेस में लगा दिया वो बिजनेस का पैसा हो गया, आपकी कैपिटल है, वो पैसा, वो कैश, वो गुड्स बिजनेस का है। अब बिजनेसमैन क्या करता है, बिजनेस के उस कैश में से कुछ कैश निकाल लेता है या गुड्स में से कुछ गुड्स की क्वांटिटी ले लेता है और उनको पर्सनल यूज के लिए ले जाता है, यानी डोमेस्टिक रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए यूज करता है। जितना कैश, जितना गुड्स या other assets businessman personal use के लिए बिजनेस से निकालता है, ड्रॉ करता है, उसे ही हम बोलते हैं ड्राइंग। अब सोचिए स्टूडेंट्स, जब जब बिजनेसमैन बिजनेस में पैसा लगाता है तो कैपिटल इंक्रीज होती है, और जब जब वो बिजनेस से पैसा निकालेगा तो जाहिर सी बात है बड़ा डायरेक्ट इफेक्ट किस पर पड़ेगा, कैपिटल पर, कैपिटल पर पड़ेगा, यानी कैपिटल डिक्रीज हो जाएगी। तो क्वेश्चन का आंसर क्या होने वाला है, मैंने थोड़ा सा हिंट दे दिया आपको, लेकिन उससे पहले चलिए समझते हैं कि ड्राइंग की टाइप्स कितनी हैं। आप समझिए, ड्राइंग की भी टाइप्स होती हैं। Drawing in Cash या ड्राइंग ऑफ कैश बोल सकते हैं, यानी बिजनेस से बिजनेसमैन पर्सनल रिक्वायरमेंट्स के लिए जब कैश निकाल ले, या ड्राइंग इन गुड्स या drawing of goods personal requirements को पूरा करने के लिए बिजनेसमैन जब बिजनेस से गुड्स निकाल ले, यानी वो गुड्स जो सेल के लिए रखा था उसमें से कुछ सेल नहीं किया, बिजनेसमैन ने अपने लिए रख लिया, अपने पर्सनल जरूरतों को पूरा करने के लिए रख लिया, या अदर एसेट्स, बिजनेस में मान लो फर्नीचर था, और उसे लगा कि यहाँ फर्नीचर कुछ एक्स्ट्रा है, तो बिजनेस का फर्नीचर उसने घर के इस्तेमाल के लिए ले गया वो, तो वो भी ड्राइंग मानी जाएगी। अब इनका अकाउंटिंग इक्वेशन पे कहां कहां क्या इफेक्ट पड़ेगा, चलिए उसको देखते हैं स्टूडेंट्स। अब समझिए, आप जानते हैं अकाउंटिंग इक्वेशन होती है assets is equal to liabilities plus capital. अब देखिए बिजनेसमैन ने जब ड्राइंग की है, ड्राइंग एसेट्स में क्या होता है नॉर्मली, देखिए स्टूडेंट्स, कैश और स्टॉक, ये चीजें नॉर्मली होती ही होती हैं। लाइबिलिटीज में क्या हो सकता है नॉर्मली, क्रेडिटर्स, और कैपिटल अपने आप में कैपिटल है ही, ये आप जानते हैं। तो मैं आपको सिर्फ इफेक्ट बता रहा हूं कि जब बिजनेसमैन बिजनेस से पर्सनल यूज के लिए कैश ड्रॉ कर लेता है, निकाल लेता है, तो एक तो कैश कम हो गया, यानी सबसे पहला इफेक्ट पड़ेगा कैश पे, यहां से माइनस कर देंगे देखिए, यानी इसे कैश में से लेस कर देंगे, फर्स्ट इफेक्ट। और दूसरा इफेक्ट मैंने अभी हिंट दिया था आपको कि ड्राइंग का जो डायरेक्ट इफेक्ट पड़ता है वो कैपिटल पर पड़ता है, यानी सेकंड इफेक्ट इसका क्या होगा, ये कैपिटल में से लेस हो जाएगा, ये हो गया लेस। देखिए स्टूडेंट्स, ये हो गया हमारा सेकंड इफेक्ट, यानी जब भी बिजनेसमैन बिजनेस से कैश निकाले पर्सनल यूज के लिए, जिसे ड्राइंग बोलते हैं, एक इफेक्ट इसका कैश पे पड़ेगा, एसेट साइड में कैश कम हो जाएगा, और दूसरा इफेक्ट इसका कैपिटल पर पड़ेगा, यानी कैपिटल में से भी उतना अमाउंट लेस कर दिया जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, दूसरी तरफ हो गया हमारा ड्राइंग इन गुड्स। फिर से इक्वेशन लिख लेते हैं, assets is equal to liabilities plus capital. Assets में जैसे हमने अभी लिया था, हम मान के चल रहे हैं एसेट्स में है कैश, एसेट्स में है stock, stock stands for goods, और एसेट्स में है मान लो फर्नीचर। और लाइबिलिटीज के नीचे क्या आता है नॉर्मली स्टूडेंट्स, वो हम लेते हैं creditors and capital is capital itself, capital. ये हमारी एक तरह से simple for example accounting equation के कंटेंट्स हो गए। तो हमने क्या किया स्टूडेंट्स, फर्स्ट पार्ट ले लो, ड्राइंग इन गुड्स। बिजनेसमैन ने बिजनेस से क्या निकाल लिया, गुड्स, और इसे हम कॉस्ट प्राइस पर देखते हैं, याद रखना कॉस्ट पर, सेलिंग प्राइस पर नहीं। तो क्या कहां कहां इफेक्ट पड़ा, देखिए दो चीजें कहां कहां इफेक्ट होंगी। एक तो हमारी ये ड्राइंग हो गई, और ड्राइंग का इफेक्ट कहां पड़ता है आप जानते हैं स्टूडेंट्स, ड्राइंग का सीधा इफेक्ट पड़ता है कैपिटल पे, और किस चीज को ड्रॉ किया है? गुड्स को। और गुड्स का इफेक्ट कहां पड़ता है? स्टॉक पर। यानी जब भी ड्रॉइंग ऑफ गुड्स होगा तो इसका इफेक्ट पड़ेगा एक हमारा कैपिटल पर और एक हमारा स्टॉक पर, और दोनों में से जितने का गुड्स उसने निकाला है बिजनेस से, कॉस्ट पर, याद रखना अगर सेलिंग प्राइस और कॉस्ट दोनों दे रखी हो ना स्टूडेंट्स, देखिए मैं आपको लिख के दिखा सकता हूं, क्वेश्चन में कई बार कंफ्यूज करने के लिए पता क्या लिखा होगा, गुड्स ड्रॉन बाय पार्टनर या drawn by owner for personal use. इसको ध्यान से समझना स्टूडेंट्स, ये बुक्स में भी नहीं मिलता कई बार ये चीज। ब्रैकेट में लिखा होगा या यहां भी लिखा होगा market value, market value rupees six thousand and cost price rupees five thousand. देखिए ये कंफ्यूज करने के लिए याद रखिए स्टूडेंट्स, मार्केट वैल्यू तब कंसीडर होती है जब प्रोडक्ट को सेल करना हो। जब उस प्रोडक्ट को सेल ना करना हो बल्कि उसने पर्सनली यूज कर लिया, तो उस केस में हम क्या कॉस्ट प्राइस कंसीडर करते हैं फाइव थाउजेंड रुपीज। तो क्या होगा स्टूडेंट्स, जो कॉस्ट प्राइस है वो स्टॉक में से लेस हो जाएगी, नंबर वन इफेक्ट। और सेकंड इफेक्ट ड्रॉइंग का हमेशा कैपिटल पर पड़ेगा, वो कैपिटल में से उतना अमाउंट लेस हो जाएगा। ये है ड्रॉइंग इन गुड्स। अब देखिए हम इस एग्जाम्पल को थोड़ा सा चेंज कर देते हैं। मान लो बिजनेसमैन ने गुड्स ड्रॉ ना करके कोई एसेट जैसे फर्नीचर बिजनेस से निकाल लिया। बिजनेस में बहुत सारा फर्नीचर था, उसे लगा कि मेरे घर पे फर्नीचर नहीं है, चलो नया खरीदने की बजाय क्या करते हैं, बिजनेस का ही फर्नीचर घर में इस्तेमाल कर लेते हैं। ये भी तो ड्राइंग हो गई, क्योंकि furniture belong to business but used by businessman. तो कहां कहां इफेक्ट पड़ेगा स्टूडेंट समझिए, जितने का फर्नीचर यूज किया तो फर्नीचर में से लेस हो जाएगा, नंबर वन इफेक्ट। और दूसरा इफेक्ट ऑलवेज ऑन कैपिटल, ये कैपिटल में से लेस हो जाएगा, it is the second effect. तो इस तरह से स्टूडेंट्स हमने डिस्कस किया कि drawing in cash, drawing in goods, drawing in other assets, उसका अकाउंटिंग इक्वेशन में एसेट्स, लाइबिलिटीज और कैपिटल पर क्या और कैसे कैसे इफेक्ट पड़ा। इस वीडियो को भी ध्यान से समझना स्टूडेंट्स, क्योंकि ये जो अकाउंटिंग इक्वेशन है ये एक बेस होता है, इससे डबल एंट्री सिस्टम को समझना और जर्नल एंट्रीज को समझना और अकाउंटिंग टर्म्स को समझना आपके लिए और आसान हो जाता है। उम्मीद है ये कंसेप्ट क्लियर हुआ होगा आपको। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलें। सभी फ्रेंड्स का बेनिफिट होना चाहिए, क्योंकि इस चैनल पर Commerce With Difference क्लासेस में हम बिजनेस स्टडीज, अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स के वीडियोस डाल रहे हैं, हर रोज़ अपलोड कर रहे हैं, तो हर किसी को इसका बेनिफिट मिलना चाहिए। और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल खुद भी सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स से भी सब्सक्राइब कराइएगा।